यमुना जी के तट पर एक युवती रो रही थी। हमने पूछा, काशित्वम देवी जी आप कौन हैं, ऐसे क्यों रो रही हो, जरा अपना परिचय दो। तब उस देवी ने परिचय दिया, अहम भक्तिरिति ख्याता इमौ मे तनयौ मतौ ज्ञान वैराग्य नामानौ कालयोगे न जर्जरौ। मेरा नाम है भक्ति देवी और दोनों बुढ़े मेरे बच्चे हैं, इनका नाम है ज्ञान और वैराग्य। नारद जी बड़े चक्कर में, मैया जवान बच्चे बुढ़े कैसे हो गए? महाराज समय की गति है। मैं दक्षिण में पैदा हुई, कर्नाटक में बड़ी हुई, महाराष्ट्र में पली, पर कई पाखंडियों के प्रदेशों में पीड़ित होकर के भागते भागते वृंदावन में आ गई। वृंदावन में आती मैं तो नई नवेली बन गई, बच्चे मेरे बुढ़े हो गए। यदि मेरे बच्चों का स्वास्थ्य नहीं सुधरा तो इदम स्थानम परित्यज्य विदेशम गम्यते मया, इस भूमि को छोड़ करके मैं परदेश चली जाऊंगी। नारद जी ने भक्ति मां की पीड़ा को पल भर में पहचान लिया और कहा, देवी आप दुखी ना हो, मैं नारद आपको वचन देता हूं, तदा तदा नाहम हरेर दासो लोके त्वाम न प्रवर्तये। मैं हरि का दास नहीं, यदि तुम्हें इस लोक में प्रतिष्ठित जन जन में नहीं कर दिया। भक्ति मां प्रसन्न हो गई। जय हो आपकी नारद जी महाराज, सदा आपकी जय हो। भक्ति मां स्तुति करने लगी नारद जी की, हे देवर्षि आपकी जय हो, जय हो। आपके वचनों पर विश्वास करके कयाधुनंदन हो गए। आपके बताए हुए मार्ग पर चल करके ध्रुव जी महाराज आज ध्रुवलोक को प्राप्त हो गए। तो जैसे ध्रुव प्रहलाद पर कृपा करी महाराज, वैसी मेरे बच्चों पर भी कृपा करो। नारद जी बोले, वृथा खेदय से बाले अहो चिंता तुरा कथम श्री कृष्ण चरणाम भोजम स्मर दुखम गमिष्यति। भो बाले, अरे देवी आप इतनी दुखी क्यों हो रही हो? तो क्या करूं? बोले श्री कृष्ण चरणाम भोजम स्मर, हरि स्मृति सर्व विपद विमोक्षणम, ठाकुर जी के चरण कमलों का स्मरण करो, दुखम गमिष्यति। हरि के चरणों का स्मरण करते ही दुख, विपदाएं, आपदाएं सब दूर भाग जाती हैं। तो भगवान का नाम समस्त आपदा विपदाओं का हरण करने वाला है। देवी उनका स्मरण करो। और इतना कहकर के नारद जी ने ज्ञान वैराग्य को स्वस्थ करने के लिए वेद वेदांत और गीता के अनेक पाठ सुनाए, कोई लाभ नहीं मिला। तब चिंता में पड़ गए। आकाशवाणी हुई, सत्कर्म करो नारद जी तब ये ठीक होंगे। कौन सा सत्कर्म करूं भाई? आकाशवाणी ने कहा संतों से पूछो, वो ही बताएंगे। अब नारद जी निकल पड़े वृंदावन से संतों को खोजने, जिससे ये पता चले कि सत्कर्म क्या है। जो संत मिला उसी से प्रश्न किया, महाराज सत्कर्म किसे कहते हैं? जिससे प्रश्न किया उसी ने हाथ जोड़ लिया, बाबा जब आपको नहीं मालूम तो हम क्या बताएं, आप दुनिया में घूमते हो। जब कहीं से प्रत्युत्तर नहीं मिला, जवाब नहीं मिला, तब नारद जी ने कहा अब हम बद्रीनाथ चल के भगवान नर नारायण से पूछ के आते हैं। सो बद्रीनाथ में भगवान नर नारायण को ढूंढ रहा था, वो दोनों तो मिले नहीं, पर आप चारों मिल गए। अब कृपा करके आप ही बता दीजिए सत्कर्म किसे कहते हैं। नारद जी ने सनक सनंदन सनातन सनत कुमार से ये प्रश्न किया। सनका मां चिंताम कुरु, देवर्षे, हे देवर्षि नारद, आप बिल्कुल चिंता न कीजिए, हमारे पास उपाय है, और वो उपाय कोई और नहीं, श्रीमद् भागवतालाप सत्गीता शुकादिभि। सुखदेव जी जैसे परमहंसों की वाणी से गाया हुआ जो श्रीमद् भागवत रूपी गीत है, ये वह सत्कर्म है जिसका श्रवण करते ज्ञान वैराग्य स्वस्थ होकर के मस्त होकर मैया के साथ ताता थैया करके नाचने लग जाएंगे। नारद जी बोले आपकी बात में कुछ दम नजर नहीं आ रही, क्यों? बोले जब हम चारों वेद सुना के बैठे हैं, गीता उपनिषद सब सुना दी, उससे कुछ नहीं हुआ, तो भागवत में ऐसा क्या है? भागवत में तो सब वेदोपनिषदों का ही व्याख्यान है, उनके सूत्रों की ही व्याख्या है। तब सनकादिकों ने नारद जी को समझाया, नारद जी महाराज, वृक्ष से ही फल निकलता है, परंतु जो स्वाद फल से मिलता है वो वृक्ष से नहीं मिल सकता। दूध से ही घी निकलता है, पर जो घी दीपक जला देता है वो दूध नहीं जला सकता। गन्ना के रस से ही शक्कर बनती है, पर चाय में शक्कर डालने से ही स्वाद आएगा, गन्ना के रस से वो बात नहीं बनेगी। ऐसे अनेकों उदाहरणों से समझाया, तब नारद जी का संशय दूर हुआ।
वेद उपनिषद वृक्ष हैं, तो श्रीमद् भागवत सरस उसका सुमधुर फल है। स्वाद तो इसी से मिलेगा। निगम कल्प तरोर गलितम फलम, पका हुआ फल है। नारद जी बोले अब हमने आज एक बात अच्छी तरह से समझ ली। क्या? बोले भाग्योदयेन बहुजन्म समर्जितेन सतसंगमं च लभते पुरुषो यदा वै। अज्ञान हेतु कृत मोह मदांधकार नाशं विधाय हि तदो दयते विवेक। बहुजन्म समर्जितेन भाग्योदयेन, जीव के जन्म जन्मांतर के जब भाग्य उदित होते हैं, फलीभूत होते हैं, तब सत्संगमम लभते, तब उसे सत्संग की प्राप्ति होती है। सत्संग से फायदा क्या होता है? उदयते विवेक। जितना आप सत्संग करोगे उतना ही आपके भीतर का विवेक रूपी सूर्य उदय होगा। और जैसे सूर्य के उदित होते ही अंधेरा भाग जाता है, ऐसी विवेक के उदित होते ही अज्ञान हेतु कृत मोह मदांधकार नाशम विधाय, अज्ञान का जो घोर अंधकार जीव के अंतःकरण में व्याप्त है, नाशम विधाय, वो सब नष्ट हो जाता है।